विज्ञान विशे पाठ दो और पाठ दो का नाम है पाउधों के विभिन भाग आज हम इस वीडियो में पाउधों के भागों के बारे में पढ़ेंगे तो आप सभी ने अपने आसपास में अनेक प्रकार के पाउधों को देखा होगा छोटे पोधे बड़े पोधे चाहे आम का पोधा हो चाहे नीम का पोधा हो चाहे गुलाब का पोधा हो चाहे कोई घास हो यानि वो कोई छोटा से छोटा पोधा हो या बड़े से बड़ा पोधा हो आपने सभी प्रकार के पौधे देखेंगे, चोटी चोटी घास देखेंगे, एक घास वाले फूल वाले पौधे होते हैं, गुलाब का फूल आपने लगाया होगा, देखा होगा, गेंदे का फूल देखा होगा, कनेर का पेड़ देखा होगा, फिर उससे बड़े पेड़ों पे चलें तो आपने अम्रूत का पेड़ देखा होगा बेर का पेड़ देखा होगा और बड़े पेड़ों पे चलें तो आपने नीम का पेड़ देखा होगा अगर हम और बड़े पेड़ों को देखना चाहें तो आपने बरगत का पेड़ देखा होगा अपने पीपल का और कोई बड़ा पौद्धा है। हम्हा जड़ पाई जाती कि एधिर जटल पॉद उसमें भी जड़ जाये गास में च्ट शोटी सोटी सबढ़ा होती अंग जू निम कप्ष। बड़ी जड़े बड़ी जल में जड़ तो होती एच चोटे पौदे में भी बड़े抖े आइसी पतियां घास में भी पत्ती होती है चोटे-चोटे पौदों में भी पतियां होती है और एक जो बड़ा पोधा है चाय हлекाव ri17 पति छोटा हो उसमें भी क्या होती है पतियां होती है आज हम पड़ रहे हैं पाषिजे के भागों के बारे में के पाषे ale कौन कौन सी चीजे होती हैं आपने ये जान लिया कि चाय पौधा छोटा हो चाय पौधा बड़ा हो उसमें जड़ होती है घास के पौधे में भी जड़ होती है आम के पौधे में भी जड़ होती है तो बरगत के पौधे में भी जड़ होती है बस यह है कि घास में छोटी होती है आपने केले का पेड़न कितनी बड़ी पती होती है नीम की पती देखे वोगी छोटी सी यह कोई जैब्योरी नहीं नहीं है कि पादा होगा तो पती भी बड़ी होती हैं यह क्लोगी जपने अपने जरु KIMdefined का पेंड देखा होगा इमली का पेंड देखा होगा पेंड तो काफी बड़ा होता है लेकिन पतियां छोटी होती है तो कोई जरूरी नहीं है कि पेंड बड़ा होगा तो पत्ती भी बड़ी होगी यह उसकी गुणपर निर्वर करता है ठीक है लेकिन पतियां होंगी जरूर पौधे में जड़ भी होगी ठीक है और फूल आते हैं चोटी-चोटी घास में भी फूल आते हैं आम में भी फूल आते हैं आम के फूल को आपको क्या कहते हैं बहुर कहते हैं कहते हैं में बहुर आ गया उसका फूल है ने में भी फूल आते हैं इस प्रकार से अन्य भी नंग हो गये जड़ तन थना पति फूल और फल यह पौधे में पाँच चीज़ें पाई जाती है कि सभी पौधों में वह पौधा चाहे छोटा हो वह पौधा बड़ा हो यह पा सीजि़ें इसमें पाई जाएंगी जड़ तना पत्ती फूल और फल पाए जाएंगे यह सभी पौधों में होंगे हमने एक चित्र बनाया है यहां से आप लोग देख सकते हैं देखें जो पौधे की जड़ होती है वो आपको कहां दिखाई दिरी है यह हमने आप धरातल बनाया हुआ है मिट्टी बनाया हुए यानि य जड़ में देते हैं यानि पानी को कहां देते हैं मिट्टी में पानी डालते हैं और मिट्टी से ही जड़ पानी को सोसित करती है दूसरा क्या इसका तना है पत्तियों को आधार प्रदान करें फूलों को आधार प्रदान करें यानि फूल फल और पत्ति कहां लगते हैं तन तना कहलता है पतियों फलों और फूलों के बीच और जड़ के बीच में का माध्यम का काम करता है यानी चीजों को जड़ से पतियों तक फूलों तक फलों तक और फलों से फूलों से पतियों से जड़ तक एक मध्यस्त का काम करता है ठीक है मीडियेटर का काम करता है कौन तना और एक आधार भी प्रदान करता है इसके बाद इस तने पर क्या निकलती है छोटी छोटी पतियां निकलती है बाद में रहोता है पत्यों का नाम आता है पूलों का रंग बिजय कोई पते नहीं क्या होता है कहीं लाल फुल तो कहीं पीले फुल कहीं खुल निले फुल है ना गेंदे का फूल कैसा होता है पीला होता है गुलाब में हरा भी उता साhardi गुलाब का जो होता है पतियां हरी और पूल होता है लाल भी हो Tá तो पीला भी होता है तो कहीं सफेद भी होता है ना अइसी बहुत सा contam Ara पर चमीली का फूल सफेद होता है गुडहल का फूल लाल होता है यानि फूलों के रंग बिभिन बिभिन रंग के फूल बड़े आकर सकते और फिर आते हैं फल तो देखें फल क्या क्या है कि जब फल कच्छा होता है तो तो हरा होता है किसी भी चीज का फल हो कच्छा फल का त पीला भी है ना टमाटर लाल सेव लाल ठीक है और संत्रा तो उसका एक रंग ही अपना बन गया नारंगी कोई रंग नहीं तो यह सब चीजे हैं पौधे के भागों के बारे में जड़ तना पत्ती फूल और फल अब ज़ा इनके काम समझ लेते हैं इनके अपने कुछ महत्व ह पौधे के लिए इनकी आउसकताएं क्या हैं तो यहां से देखेंगे हम लोग पहली चीज जड़ जो कि आप यहां देख पा रहे हैं तो जड़ दो प्रकार की होती है एक तो रेसेदार ज़ड़ होती है और दूसरी मूशला जड़ होती है तो रेसेधार ज़ड़ में किसी बड़े पौदे को ख़़ो तो उसमें आपको एक मोटी जड़ दिखाई देगी और उसमें अनेक सहाइक चोटी-चोटी जड़े होगी एक मोटी जड़ और उसकी साथ फिर अनेक चोटी-चोटी पतली जड़े तो उसको हम लोग मूसला जड़ कहते हैं क्या कहते हैं मूसला जड़ ठीक है और जड़ का काम क्या है तो जड़ का काम है पौधे को आधार प्रदान करना पौधे को कौन खड़ा करता है पौधे को कौन खड़ा रख पाता है आंधी तूफान वर्सा सब कुछ होता है पौधे को कौन खड़ा रखता है जड़ एक काम दूसरा काम है कि मिटी से खनीज तत्तों को सोखना, मिटी से सूचम तत्तों को सोखना, मिटी से पानी को सोखना और पत्तियों तक पहुचाना, फलों तक पहुचाना, काम किसका है जड़का, जड़के बारे में समझ गए, दूसरे नंबर पर आते हैं तना, तो तना हमने बत वहाँ हुआ कि तना पत्यों को फूलों को फलों को आधार प्रदान करता है और यह इन सब को जड़ के साथ जोड़े रहता है तना भी दो प्रकार का होता है एक साकी ये तना और दूसरा तो आपने देखाोगाँ कि कुछ पउधों के मजबूत होते हैं इनमें लकड़ी पाए जाती है इनको हम लोग कश्ठी है तना कहते हैं लेकिन कुछ पूदे ऐसे भी होते हैं जिनके तनों में लकड़ी Hem in Bakeів जैसे मत के मटर लोकी तुराई कड़ू है इन Xiaomi तो तन्हे होते हैं इनमें भी पत्तियां होती इनमें भी फूल आते हैं इनमें भी फल आते हैं सब कुछ होता है लेकिन इनके तने इतने कमजोर होते हैं कि उनमें लकड़ी नहीं पाए जाती है इसलिए उनके तनों को हम लोग साकिये तना कहते हैं क्या कहते हैं साकिये तना तो तने का काम एक ही है चाहे वो साकिये तना हो चाहे पौधे के और खड़ा रखता है जबकि साक्य तेनावले पौधे फैलते हैं किसी दूसरे सारे से उपर के और बढ़ते हैं ठीक है और तीसरे नबर प्याता है पत्ति पत्ति पौधे का एक मागत पूर्ण भाग है सभी पत्तियों का रंगहरा होता है और ये हरी पत्तियां पौधे के लिए खाना बनाने का काम करती है अगर पौधे में कहा दिया खाना कहां बनता है तो पत्ति में बनता है पतियां पौधों के लिए खाना बनाती है इनको पौधों का रसोई घर भी कहते हैं हमारे आपके रसोई घर में खाना बनता है जी बिलकुल बनता है तो पतियों में भी खाना बनता है किसके लिए पौधों के लिए है ना और पति में अगर आप देखें तो पति में एक सहायता से तने से जुड़ती है उसको ओलोक पर ये यहां पे लिखा गया है पार्ण व्रिंत या पत्र कछते हैं या पारण व्रिंध कहते हैं उस औरठब को जिसकी सहायता से पत्ति तने से जुड़ी होती है ठीक है दूसरा नंबर चाहता है अब पत्ति के भीच में देखें के लाइन से खिची workers यानी पत्ति दो ब्राबर भागों में पत्ति मुड़ जाती है उसे भीच वाले भाग को घ्र牌 का दिखाई देता है वो उसी को हम लोग मध्य सिरा कहते हैं और जो पत्ति का किनारा होता है उसको हम लोग सिखाग्र कहते हैं पत्ति के किनारे को हम लोग क्या कहते हैं सिखाग्र कहते हैं तो यह हो गया पत्ति के होते हैं कई फूल हमें सुगंद देते हैं कई फूलों से में फल प्राप्त होते हैं ठीक है और जी यह हमने आगे फल लिखा हुआ है यह फल हमें फूलों से से भाग होते हैं एक फिर से देख लीजिए पौधे में जड़ होती है जड़ से उपर फिर तना होता है तने पर फिर पत्तियां लगती है पत्तियों में फूल आते हैं और उन फूलों में फिर फल बनते हैं यहीं पांच भाग हैं जो किसी पेड़े में होते हैं इस वीडियो में इतना ही आप लोग इस वीडियो को देखेंगे पार्ट दो को पढ़ेंगे यह पार्ट आपको अच्छे से समझ में आएगा इस वीडियो में इतना ही